सभी को नमस्ते। आप सभी का unnayanam यूट्यूब चैनल में स्वागत है। यह वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट्स, शेयर करें। अन्य वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो आज हम पढ़ रहे हैं उपसर्ग युक्त धातु रूप। आप सभी ने उपसर्ग के बारे में सुना है, पढ़ा है और धातु रूपों के बारे में भी पढ़ा है। तो आज दोनों मिलकर किस प्रकार धातु रूप चलते हैं वो आज देखते हैं। उपसर्ग का मतलब है वे ऐसे शब्दांश जो धातु अथवा शब्द से पहले लगकर कुछ विशेष अर्थ को बताते हैं, और धातु का तात्पर्य क्रिया का मूल रूप। तो देखते हैं, और ये सारे के सारे हम लट् लकार में पढ़ेंगे किस प्रकार इनके धातु रूप चलते हैं। तो सबसे पहला प्र प्लस नम, प्र यहाँ पर उपसर्ग है और नम धातु है और दोनों मिलकर बनते हैं प्रणम, जिसका अर्थ होता है प्रणाम करना। यहाँ पर नम को णम कैसे हुआ, तो एक कंडीशन है बच्चों, र और श के बाद में, फिर एक बार र और श के बाद में यदि न होता है तो उसको ण में बदल जाता है। र और श के बाद ना होने पर ना को णा में परिवर्तन हो जाता है। जैसे यहाँ पर देखते हैं, क्योंकि नम धातु के आपने धातु रूप याद किए होंगे तो नमति नमतः नमन्ति ऐसा याद किया था, परंतु अब यहाँ पर है प्रणमति प्रणमतः प्रणमन्ति, प्रणमसि प्रणमथः प्रणमथ, प्रणमामि प्रणमावः प्रणमामः। और किस क्रिया रूप के साथ कौन सी क्रिया का प्रयोग, सॉरी कौन सा कर्ता प्रयोग करना है तो देखते हैं। जैसे प्रणमति, यहाँ पर अस्मद और युष्मद इन दो शब्द रूपों को छोड़कर बाकी जितने भी शब्द रूप हैं वो सारे के सारे प्रथम पुरुष में प्रयोग होते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बालक शब्द रूप लिया है, बालकः प्रणमति, बालकौ प्रणमतः, बालकाः प्रणमन्ति। और आप जानते हैं लट लकार वर्तमान कालिक क्रियाओं को अभिव्यक्त करता है, तो यहाँ पर प्रणाम करता है इस अर्थ में है। मध्यम पुरुष त्वं प्रणमसि, युवां प्रणमथः, यूयं प्रणमथ। और मध्यम पुरुष में कर्ता हमेशा यही प्रयोग होंगे। और उत्तम पुरुष अहम प्रणमामि, आवाम प्रणमावः, वयं प्रणमामः। और जो उत्तम पुरुष में जो कर्ता प्रयोग हैं वे हमेशा यही कर्ता प्रयोग होते हैं, चाहे कोई भी लकार हो, कोई भी धातु हो, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष में कर्ता यही होंगे। इनको छोड़कर बाकी जितने भी कर्ता हैं वो प्रथम पुरुष एक वचन में ही एक है तो द्विवचन में, दो हैं तो और बहुत सारे हैं तो बहुवचन में प्रयोग होते हैं। तो ये हुआ प्रणम। फिर एक बार प्रणमति प्रणमतः प्रणमन्ति, प्रणमसि प्रणमथः प्रणमथ, प्रणमामि प्रणमावः प्रणमामः। अब है वि·हृ। वि उपसर्ग युक्त ह्री धातु है, जिसका यहाँ पर बनाया विहर। विहर माने विहार करना। ह्री का अर्थ होता है वैसे हरण करना, परंतु जैसे वी जुड़ गया तो इस अर्थ परिवर्तन होकर विहार शब्द बना। एक हरण माने चुराने के अर्थ में था हर धातु, ह्री धातु, परंतु जब वी जुड़ गया तो वो विहार अर्थ, भ्रमण अर्थ में, घूमने के अर्थ में आ गया। जैसे यहाँ पर देखिए धातु रूप है विहरति विहरतः विहरन्ति, विहरसि विहरथः विहरथ, विहरामि विहरावः विहरामः। जैसे कर्ता भी प्रयोग किया है, खगः विहरति, खगौ विहरतः, खगाः विहरन्ति। वचन के अनुसार रूप बदल जाते हैं। फिर त्वं विहरसि, युवां विहरथः, यूयं विहरथ, अहं विहरामि, आवां विहरावः, वयं विहरामः। देखिए मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष में कर्ता सेम वही है जो प्रणम में था। तो आपको समझना चाहिए कोई भी धातु रूप हो तो मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष में कर्ता हमेशा यही होंगे। आगे बढ़ते हैं अनुभू। भू माने होना और अनुभू का अर्थ होता है अनुभव होना। जैसे सह अनुभवति, अनुभवतः अनुभवन्ति, अनुभवसि अनुभवथः अनुभवथ, अनुभवामि अनुभवावः अनुभवामः। जैसे सह के साथ अनुभवति, तौ अनुभवतः, ते अनुभवन्ति। सह ये तत् का पुल्लिंग शब्द रूप है। त्वम अनुभवसि, युवाम अनुभवथः, यूयम अनुभवथ, अहम अनुभवामि, आवाम अनुभवावः, वयम अनुभवामः। तो देख लीजिए फिर कर्ता सेम वैसे ही है मध्यम पुरुष उत्तम पुरुष में, केवल प्रथम पुरुष में परिवर्तन हुआ है। अनु प्लस क्री अनुकरण करना, जैसे अनुकरोति अनुकुरुतः अनुकुर्वन्ति, अनुकरोषि अनुकुरुथः अनुकुरुथ, अनुकरोमि अनुकुर्वः अनुकुर्मः। इसके धातु रूप इस प्रकार चलेंगे। और देखते हैं कर्ता के साथ प्रयोग करके। बालकः अनुकरोति, बालक अनुकरण करता है। अनुकरण में जैसे जो बड़े लोग हैं, जिस प्रकार जिस मार्ग पर चले हैं, जो अच्छाइयाँ अपनाई हैं, तो उन्हीं को अनुसरण करता है, उन्हीं को अपने जीवन में अपनाता है। बालकौ अनुकुरुतः बालकाः अनुकुर्वन्ति, त्वम् अनुकरोषि, युवाम् अनुकुरुथः, यूयम् अनुकुरुथ, अहम् अनुकरोमि, आवाम् अनुकुर्वः, वयम् अनुकुर्मः। देखिए धातु रूप चेंज हो गए मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष में, परंतु कर्ता वही है।
नी प्लस वस, निवास करना, रहना। जैसे निवसति निवसतः निवसन्ति, निवससि निवसथः निवसथ, निवसामि निवसावः निवसामः। फिर एक बार कर्ता के साथ प्रयोग करके देखते हैं। हरि निवसति, हरि निवसतः, हरयः निवसन्ति। यहाँ पर हरि हरि हरयः, ये हरि शब्द के शब्द रूप प्रथमा विभक्ति के हैं। फिर मध्यम पुरुष में देखते हैं, त्वं निवससि, युवां निवसथः, यूयं निवसथ, अहं निवसामि, आवां निवसावः, वयं निवसामः। तो सेम देखिए कर्ता वही है प्रथम मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष में, केवल क्रिया में परिवर्तन हुआ है। आ+गम्, गम का अर्थ होता है जाना और आ उपसर्ग लगने से अर्थ होता है आना, और गम को गच्छ आदेश होता है बच्चों, तो इसलिए आपने जैसे गम धातु में गच्छति गच्छता याद किया था, सेम वैसा ही है। तो गम का गच्छ आदेश हुआ और आ उपसर्ग है तो आगच्छति आगच्छतः आगच्छन्ति, आगच्छसि आगच्छथः आगच्छथ, आगच्छामि आगच्छावः आगच्छामः। अब कर्ता के साथ प्रयोग करके देखते हैं। छात्रः आगच्छति, छात्रौ आगच्छतः, छात्राः आगच्छन्ति, त्वम् आगच्छसि, युवाम् आगच्छथः, यूयम् आगच्छथ, अहम् आगच्छामि, आवाम् आगच्छावः, वयम् आगच्छामः। तो बच्चों अच्छे से आप स्मरण करें और इनका वाक्यों में प्रयोग करके अभ्यास अच्छे से करें, अनुवाद का अभ्यास करें, तो आपको बहुत आसानी से इनका धातु रूप भी याद हो जाएगा और वाक्य निर्माण भी समझ में आ जाएगा। तो धन्यवाद बच्चों।